हम बात करते हैं मेथी के दाने। मेथी का दाना भी जैसा कि मैंने कहा हर घर के रसोई में है, हमारे पूर्वजों को पता था। आज भी हमारी जो माताएं बहनें जब कद्दू की सब्ज़ी बनाती हैं, जिसको पेठा बोलते हैं कई जगह, कई जगह कद्दू बोलते हैं, जो गोल गोल जो पम्पकिन होता है बड़ा गोल गोल, उसकी जब सब्ज़ी पकती है तो ज़रूर उसमें मेथी का छोंक लगाया जाता है, क्योंकि वह वायु कारक होता है, तो वायु के शमन के लिए मेथी का छोंक लगाया जाता है। तो किन किन पदार्थों में मेथी का छोंक लगाना है यह हमारी माताओं बहनों को बखूबी परंपरा से पता है। इसी को ही बोलते हैं परंपरागत ज्ञान, इसी को ही बोलते हैं गुरु परंपरा से ज्ञान। तो वास्तव में ये जो परंपरागत ज्ञान है हमारी रसोई की, हमारे खान पान की, हमारे यहाँ से सदियों से चली आ रही है। पर आज फास्ट फूड, जंक फूड और ये जो पिज़्ज़ा बर्गर की वजह से कहीं हम अपनी सांस्कृतिक जो हमारी विरासत थी उसको भी हम भुला रहे हैं। खान पान की जो परंपरा थी आज विकृत हो रही है। हमें समय रहते ही उन चीज़ों के प्रति ज़रूर जागरूक होना चाहिए, मैं ऐसा मानता हूँ। यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और जहाँ तक बात रही मेथी दाने की, तो यह डायबिटीज़ के लिए भी बहुत ही उपयुक्त है। जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं उन लोगों के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि वो रात को एक डेढ़ चम्मच मेथी, चार पाँच ग्राम मेथी पानी में भिगो दें और सुबह उसको चबा चबा करके खाएं और उस पानी को भी पिएं। इस तरह से करने से जो डायबिटीज़ है वो कंट्रोल होती है और पेट भी इससे ठीक रहता है। और जिनको अर्थराइटिस है उसके लिए भी ये लाभकारी है। तो अर्थराइटिस के रोगी और जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, ये दोनों ही लोग रात को मेथी को भिगो करके प्रातःकाल मेथी के दानों का सेवन करें और उससे आपको पूरा लाभ मिलेगा। भिगोने के बाद में जो इसकी उष्ण प्रकृति है वह प्रकृति भी परिवर्तित हो जाती है, वह आपको ज़्यादा गर्मी नहीं करेगी। आप सब जानते हैं जो अर्थराइटिस के रोगी होते हैं, हमारे यहाँ परंपरा से सर्दी में मेथी के लड्डू भी खिलाए जाते हैं। मेथी उसके लिए बहुत ही उपकारी है, बहुत ही गुणकारी है। इसी तरह से जो हमारी माताएं और बहनें जो डिलीवरी के बाद में जो काढ़ा उनको पिलाया जाता है उसके अंदर भी मेथी और अजवाइन मिला करके दिया जाता है डिलीवरी के बाद में, तो वो सब इन्फेक्शन और स्वेलिंग ख़त्म हो जाती है और अंदर किसी कारण से कोई भी ओवरीज, यूट्रस में, गर्भाशय आदि में कोई विकृति रह गई हो तो वह भी दूर करता है। तो मेथी को माताएं बहनों को भी बच्चा होने के बाद में ज़रूर देना चाहिए, खाद्य के रूप में भी, भिगो करके भी, या जो भी काढ़ा वगैरह उनको पिलाया जाता है उसमें मेथी को ज़रूर दिया जाता है।